हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप लोग आज देख पा रहे हैं, ये Ahuja B T Z ten thousand amplifier है। इसका मॉडल नंबर है B T Z ten thousand और ये एम्पलीफायर Ahuja की तरफ से है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, इसका पूरा स्पेसिफिकेशन जानेंगे, कितने ओम पर कितना वाट देता है, कितना लोड हम इस पर दे सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आज हम जानेंगे। तो जैसे कि आप लोग इसका पहले ओवरऑल लुक देख लीजिए। ये ऊपर से इसका पूरा ट्रांसफार्मर दिख रहा है, अंदर से सारे पार्ट्स दिख रहे हैं, आप इसे देख पा रहे हैं। तो चलिए इसका फ्रंट पैनल की बात कर लेते हैं कि इसमें फ्रंट में क्या-क्या दिया गया है। तो इसका मॉडल नंबर B T Z ten thousand, एक हज़ार वाट का ये एम्पलीफायर है। दो चैनल में है, चैनल ए और चैनल बी। ये Ahuja का लोगो ब्रांडिंग दिया हुआ है। और तो बात करते हैं हम पहले चैनल की। तो इसमें आपको ये इसका वॉल्यूम नॉब देखने को मिलता है, गेन को बूस्ट कंट्रोल करने के लिए, और इसका ये बेस का नॉब और ये ट्रैवल का नॉब दिया गया है। साथ में ही आप देख पा रहे हैं इसका लेवल इंडिकेटर दिया गया है, जिसे हम यूवी मीटर कहते हैं, वीयू मीटर दिया गया है आउटपुट लेवल देखने के लिए कि हमारा आउटपुट स्पीकर में कितने आउटपुट जा रहे हैं, कितने लेवल तक, वो हम इस यहाँ पर देख सकते हैं और इसके थ्रू हम अपने स्पीकर्स को सेफ रख सकते हैं। तो इस ये अपना स्विच, स्विच दिया गया है स्पीकर बॉक्स सिलेक्टर के लिए और ड्राइवर यूनिट सिलेक्टर के लिए। तो इधर करेंगे तो ये रेड, ग्री, सॉरी ग्रीन वाली लाइट जलेगी जो बॉक्स के लिए होगी, और इधर करेंगे तो ये ड्राइवर यूनिट वाली लाइन चलने लगेगी। तो आप यहाँ से अपना बॉक्स चलाना चाहते हैं तो बॉक्स इधर करके रखिए, और ड्राइवर यूनिट चलाना चाहते हैं तो इधर करके रखिए। तो ये हुआ इस चैनल वन की बात। इसमें हैंडल बहुत ही मजबूत दिया गया है। अब तो बात कर लेते हैं इस स्विच के बारे में। तो ये स्विच दिया गया है अपना स्टूडियो और मोनो के लिए। अगर आप स्टूडियो में रखेंगे तो आपको अलग-अलग चैनल्स पर इनपुट देने पड़ेंगे, जो कि इसमें स्टूडियो के लिए अलग से इनपुट देने के लिए ऑप्शन दिया गया है, तो वहाँ से आपको इनपुट करना रहेगा। और अगर आप इस बटन को बाहर की तरफ रखते हैं तो मोनो में चलेगा, मोनो में ये लाइट जलेगी, तो समझ लेना कि ये मोनो का इंडिकेशन दे रहा है कि ये अपना मोनो मोड में हो गया है। इसमें एक ही इनपुट दे के आप दोनों चैनल को कंट्रोल कर सकते हैं।
दोनों चैनल में अपना इनपुट आएगा। और ये जोन ए का सिलेक्टर स्विच है, आप यहाँ से जोन ए को ऑन करना चाहिए तो ऑन कर सकते हैं, ऑफ रखना चाहें तो ऑफ कर सकते हैं। इसे वैसा ही सेम जोन बी का, इसे भी आप ऑन रखना चाहते हैं तो ऑन कर सकते हैं, ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ कर सकते हैं। चैनल दो में भी सेम ही है, वॉल्यूम नॉब गेन का, और ये बेस, और ये हो गया ट्रेबल का, और इसका स्पीकर और ये ड्राइवर यूनिट सिलेक्टर स्विच दिया हुआ है। आप लोग इधर से करेंगे तो ड्राइवर, इधर करेंगे तो बॉक्स। सेम ही दोनों में है, जैसा कि इसमें था वैसा ही इसमें ही है सेम। और ये अपना ओवरलोड के लिए है, जोन ए के लिए ओवरलोड होगा तो ये येलो वाली एलईडी ग्लो करेगी। और ये ऑन के लिए है, हमारा चैनल चल रहा है कि नहीं, यहाँ से पावर दिखेगा जोन ए का। और ये एमसीबी है, जब ये ओवरलोड हो जाएगा तो ये यहाँ से ट्रिप कर जाएगा, तो ये से भी बाहर की तरफ आ जाएगी। वैसा ही चैनल बी के लिए भी है, ओवरलोड ऑन और एमसीबी। और ये बहुत ही पावरफुल स्विच बटन दिया गया है इसको ऑन ऑफ करने के लिए। दोनों तरफ हैंडल्स दिए गए हैं। बहुत ही वजनदार एम्पलीफायर है, अड़तीस किलो के लमसम का है। तो इसमें बहुत ही मजबूत हैंडल दिए गए हैं, चार चार हैंडल दिए गए हैं, दो हैंडल इधर दिए गए हैं, दो हैंडल ऊपर की तरफ दिए गए हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो इसको उठाने के लिए काफ़ी मैन पावर लगने वाली है, तो कम से कम दो बंदे लगेंगे तभी इसको अच्छी तरह से उठा पाएंगे। तो ये हो गई फ्रंट पैनल की बात। तो आपको बैक पैनल की तरफ लेकर चलते हैं, दिखाते हैं कि आपको बैक पैनल पे क्या-क्या मिलने वाला है। तो जैसा कि बैक पैनल पे आप लोग ले चलते हैं, बैक पैनल आप लोग देख पा रहे हैं, ये इसका बैक पैनल दिया हुआ है। इसमें चारों तरफ हीट सिंक, बॉडी के चारों तरफ हीट सिंक लगी है, सिर्फ फ्रंट पैनल को छोड़ के बाकी चारों तरफ हीट सिंक लगी हुई है, जिसपे हमारे मॉसफेट्स माउंट हैं और ब्रिज रेक्टिफायर माउंट होते हैं। रिजेक्ट रेक्टिफायर इस साइड माउंट होता है और ये हमारे मॉसफेट साइड पूरे पे मॉसफेट माउंट है अंदर से। तो चलिए इसका हम पीछे का बैक पैनल जान लेते हैं। ये लाइन आउट के लिए है, लाइन आउट, और ये लाइन इन। यहाँ से हम लाइन इन करेंगे और यहाँ से लाइन आउट। और ये मोनो मोड के लिए इनपुट है, यहाँ से हम दो से हम भी मोनो मोड के लिए इनपुट देंगे। अगर स्टीरियो म्यूजिक के लिए हम दो इनपुट देना चाहते हैं तो यहाँ से स्टीरियो के लिए हम इनपुट दे सकते हैं, जो हमारा सादा वाला इनपुट सेक्शन दिया गया है।
ये हमारे छत्तीस वोल्ट डीसी से भी ऑपरेट होता है ये एम्पलीफायर, बट अभी के टाइम पे डीसी का इस्तेमाल एम्पलीफायर में बहुत ही कम ही किया जाता है, बहुत ही कम क्या किया ही नहीं जाता है। तो ये हमारा फ्यूज दिया गया है। तो अगर आपका एम्पलीफायर का भी डेट पड़ जाता है, सबसे पहले फ्यूज़ चेक करना है, उसके बाद ही आपको मिस्त्री के पास ले जाना है। पहले आप यहाँ पे फ्यूज़ देखेंगे निकाल कर कि फ्यूज़ हमारा सही है कि नहीं। तो ये जोन बी के लिए L M T L M T चलाने के लिए ड्राइवर यूनिट सेक्शन हमारा दिया गया है। तो यहाँ से हम एल एम टी यूनिट चलाएंगे। यहाँ सत कॉमन सत्तर वोल्ट और हंड्रेड वोल्ट सौ वोल्ट का दिया गया है। सेम वैसा ही हमारा जोन बी के लिए कॉमन सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट। और नीचे देख सकते हैं कि हमारे बनाना टर्मिनल्स लगे हुए हैं, जो कि हमने अपने हाथ से लगाया है। तो कंपनी ये नहीं देती है, कंपनी सादा वाला ही देती है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, कंपनी यही देती है। तो हमने अपनी सुविधा के लिए इसमें बनाना सॉकेट्स, बनाना टर्मिनल का प्रयोग किया है। तो ये कॉमन फोर ओम एट ओम, वैसा ही सेम चैनल दो में भी है, कॉमन फोर ओम और एट ओम। तो यहाँ पर इसका अर्थिंग ग्राउंड देने के लिए दिया गया है। अगर आपका एम्पलीफायर कभी लाइव प्रोग्राम में चल रहा हो और करंट की दिक्कत हो रही हो तो यहाँ पर आप ग्राउंड दे सकते हैं। इससे हमिंग भी कम होती है और सीटी विसल का भी प्रॉब्लम दूर हो जाता है। और ये हमारी पावर कोड, बहुत ही हैवी पावर कोड दी गई है। यहाँ से 240 वोल्ट 50 हर्ट्ज से 50 से 60 हर्ट्ज तक काम करता है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, हीट सिंक चारों तरफ, बॉडी के चारों तरफ हीट सिंक दिया हुआ है, जैसे आप लोग देख पा रहे हैं। <clears throat> तो आप लोगों ने इसका पूरा स्पेसिफिकेशन जान ही लिया है। और ये एम्पलीफायर पर चैनल पर 500 प्लस 500 एट फोर ओम पर देता है। तो ये एक बूस्टर एम्पलीफायर है, बहुत ही जेन्युइन एम्पलीफायर है Ahuja के BTZ सीरीज का। तो इस पर हम जिस इस पर कंपनी कहती है कि फोर ओम पर साढ़े सात सौ वाट तक लोड मैक्सिमम दे सकते हैं, पर आप इस पर 800-900 वाट का लोड दे सकते हैं, बहुत ही आसानी से चलेगा। थोड़ा सा हीट का प्रॉब्लम होगा तो आप एक फ़ैन का यूज़ कर सकते हैं, बस इसमें कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। तो आप लोग इस पर 800 से 900 वाट का एक टॉप बनाइए, चार सौ चार सौ करके बना लीजिए।
चार सौ वाट का डबल स्पीकर लगाइए, दो स्पीकर और हंड्रेड वाट का एच एफ नौ सौ वाट हो जाएगा। जैसा कि आप लोग ये देख पा रहे हैं, हमारे ये दोनों टॉप इसी एम्पलीफायर पर चलते हैं। एक टॉप एक चैनल पर, दूसरा टॉप दूसरे चैनल पर। नौ सौ प्लस नौ सौ, अठारह सौ वाट का लोड बहुत ही आसानी से चलता है, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो आप लोग को मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।